Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हो आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और प्लीज़ मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, अपने फैमिली दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अभी मैं सुबह का breakfast बना रही हूँ, टिफ़िन बॉक्स बना रही हूँ। कल मैंने डिसाइड किया था कार्तिक के टिफ़िन में मैं पराठा दूँगी आलू का, क्योंकि वो दो दिन पहले ही बोला था, बोल रहा था और मुझे, मैं हर बार बना ही नहीं पाई थी, लेकिन इस बार ना फिर मैंने रात को ही कुछ चीज़ें तैयार करके रख ली थी ताकि सुबह टिफ़िन बनाने में देर ना हो। तो मैंने आलू बॉईल करके फ्रिज में रख दिए थे छील के, और उसके बाद फिर मैं अभी आ, मैंने स्टफिंग ऐसे कढ़ाई में ही बनाई है। थोड़ा सा तेल लिया था हल्का सा ही, उसमें जीरा डाल के और सिर्फ सिंपल सा मैंने हल्दी पाउडर, नमक नमक और ऐसे हल थोड़े थोड़े से मैंने मसाले डाले थे और उसके बाद हल्का सा ही मैंने फ्राई किया। और छोटे छोटे आलू थे मीडियम साइज़ के, वो मैंने डाल के और उनको थोड़ा सा फ्राई किया और पटैटो मैसर से मैंने मैश करके स्टफिंग तैयार कर दी। और कुछ भी नहीं डाला इसमें मैंने, ना ही धनिया डाला ना प्याज डाला, क्योंकि हाँ वो खाता नहीं है ये चीज़ें, ज़्यादा निकाल निकाल फेंकता है, इस वजह से मैंने सिंपली जो स्टफिंग है आलू का वो रखा है। तो इसमें मैंने बड़े बड़े साइज़ के तीन पराठे जो मेरे हैं वो तैयार हो गए हैं। तो एक ही पराठा रखूँगी मैं कार्तिक को टिफ़िन बॉक्स में। टिफ़िन बॉक्स में ज़्यादातर ज़्यादा कुछ तो ले जाता नहीं है, अभी बच्चे नहीं ले जा रहे हैं और अभी मैं रखती नहीं हूँ, तो बस मैंने सिर्फ हाँ सिंपल सा आलू का पराठा ही रख दिया है और कुछ भी नहीं रखा उसने। तो वो ऐसे ही खाएगा बोल रहा था, तो उसने ऐसे ही टिफ़िन बॉक्स में अपना पराठा जो है वो भर लिया। मैंने पीसेस करके रख दिए थे, चार टुकड़े करके, ताकि वो अच्छे से वहाँ खा ले। तो इस तरीके से ना बच्चे निकाल के और खा लेते हैं। तो देखिए एक पराठा एक सिक गया है और दो ठो बस एक तवे पे है और एक ये बन गया है। तो बड़े बड़े साइज़ के जो पराठे एक एक हम लोग ले लेंगे, मेरे हस्बैंड और एक मैं। तो ये हमारा भी जो नाश्ता है वो हाँ बन गया है। तो बस जब खाना होगा तब खा लेंगे।
और आज के पराठे देखिए कितने अच्छे से फूले हैं, बहुत ही अच्छे से पहली बार मेरे कोई पराठे फूले हुए से बन रहे हैं, जैसे रोटी बनती है। आप लोगों को मैं कभी भी जब भी पराठे बनाती थी, आप लोगों को बताती थी, मेरे पराठे कभी नहीं फूलते हैं। तो देखिए आज पता नहीं कैसे फूल गए हैं। और मैंने आलू को जो स्टफिंग बनाई हुई थी ना, वो बहुत बहुत ही बारीक मैंने मैश कर दी थी एकदम। तो इस वजह से शायद जो स्टफिंग है वो गुठली ना आई हो, इस वजह से फूल गए हैं। तो इतने अच्छे लग रहे थे ना, बहुत ही अच्छे सेके हैं। और देखिए मैंने खूब अच्छे से करारे होने तक इनको सेका है। तो ये हमारा जो पराठा है वो रेडी हो गया है। और मैंने इसमें खूब सारी स्टफिंग डाली है और आटा कम लिया है। तो आप लोग देख रहे होंगे ना ऊपर तक इसमें आ, दिख रहे हैं आलू थोड़े थोड़े से दिख रहे हैं। तो मेरे सारे पराठे आज के तीन पराठे बनाए थे तो अच्छे से फूल गए हैं, बहुत ही अच्छे बने थे। और पराठे तो कभी भी कोई भी पराठा खाओ ना तो दही के साथ ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और मैं अभी दो दिनों से ना यही इंतज़ार कर रही थी कि मैं आज दही जमा दूँगी, दही जमा दूँगी, लेकिन मैं कर ही नहीं पाई, मतलब ले ही ला ही नहीं पाई दूध का पैकेट। और बस ऐसे ही ये वाला आता है, ये तो कम आता है, तो इस वजह से मैंने इसमें नहीं बनाया। तो बस अब मैं दही जमाऊँगी, गर्मियाँ आ गई हैं वैसे भी, तो दही के साथ कोई भी पराठा ना बहुत अच्छा लगता है। और अभी तो फ़िलहाल मैं चटनी बना लूँगी टमाटर की, उसी के साथ हम खाएँगे। तो देखिए ये वाला जो पराठा है वो भी कितने अच्छे से फूल गया है। इसको भी मैं अच्छे से दबा दबा कर और अच्छे से बहुत सारे ये क्रिस्पी होने तक इसको सेक लूँगी। तो ये हमारे जो पराठे हैं हाँ वो तैयार हो गए हैं। पराठे बनाने के बाद यहाँ मैं साथ के साथ लंच की तैयारी भी कर रही हूँ, तो लंच बनाने लग रही हूँ। आज मैं बना रही हूँ सिंपल सी वेज मिक्स वेज की सब्ज़ी। तो जो मैंने आलू, गोभी, मटर और बैगन ये सारी चीज़ें ली हैं। तो थोड़ा सा कुकर में तेल डाला था, उसमें मैंने लहसुन डाला है। लहसुन डालने के बाद सारी सब्जियां डाल दी हैं। सब्जियां डालने के बाद इसको अच्छे से भूनना है दो तीन मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से थोड़ा थोड़ा सा जो पानी है ना इनका वो छोड़ने लगे। अभी मैं साथ के साथ इसमें नमक डाल दूँगी ना तो पानी छोड़ने लगेगा। ज़्यादातर मैं सब्जियां कभी भी बनाती हूँ तो कुकर में ही बनाती हूँ, आप लोग तो देखते ही हैं मेरी वीडियोस में। तो कोई भी सब्ज़ी हो कुकर में बना लेती हूँ ना, अच्छी भी बन जाती है और थोड़ा जल्दी भी ये काम इसमें हो जाता है।
दो दिनों से दाल बना बना के <laughs> बोर हो गई थी तो आज मैंने सोचा आज मैं सब्ज़ी ही बना लेती हूँ। अभी दो तीन दिन हो गए थे लगातार दाल बन रही थी सुबह तो इस वजह से फिर मैंने आज सब्ज़ी बनाई है। तो देखिए यहाँ पर सब्ज़ी को मैंने लगातार भूनते जा रही हूँ, ढक ढक कर भून रही हूँ और बहुत ही अच्छे से बनती है, इस तरीके से बनाती हूँ। मैंने जब भी बनाई है ना तो अच्छी ही बनती है। तो बस अगर आप लोगों ने नहीं बनाई है तो आप लोग ट्राई कीजिएगा, शायद आप लोगों की भी अच्छी बने और आपको पसंद आए। जो भी नहीं बनाते हैं और बनाएँगे तो मुझे ज़रूर बताना कि कैसी बनी। तो देखिए यहाँ पर ये मैंने सब्जियों को भूनने के बाद टमाटर डाल दिए हैं खूब सारे। अभी टमाटर ज़्यादा है ना तो इसीलिए मैंने डाल दिए हैं तीन चार बड़े बड़े साइज़ के। और उसके बाद मैंने मिक्स मसाला डाला है। इसमें मैंने अलग अलग करके मसाला नहीं डाला है। जो मैं मिक्स मसाला बनाती हूँ धनिया पाउडर, हल्दी और मिर्च पाउडर का, तो वो मैंने एक चम्मच भर के और डाल दिया है। ज़्यादा नहीं डाला है क्योंकि सब्ज़ी भी एक अपना वो होता है ना, अच्छा लगता है, तो ज़्यादा मसाला हो जाएगा ना तो फिर उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो बस इसमें मैंने हल्का सा इसको भी दो तीन मिनट के लिए भूना और उसके बाद मैंने इसमें जितनी मुझे ग्रेवी चाहिए उतना मैंने पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद धनिया भी डाल दिया है खूब सारा काट के। आ, अभी इस टाइम पे ना हमारे यहाँ टमाटर धनिया बहुत सस्ता है तो इसलिए मैं खूब सारा डाल रही हूँ। तो बस ये चीज़ें डालने के बाद और एक सीटी लगा दूँगी। एक सीटी में आराम से ये सब्ज़ी हमारी बन कर के तैयार हो जाएगी, बहुत ही अच्छी। और यहाँ पर बस दोपहर का टाइम था, खाना पीना बनाने के बाद मैंने नीचे अभी रख दिया, भी हम लोगों ने नहीं खाया है। और बस दोपहर के टाइम तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ ये कुड़लई चावल की। तो जो मम्मी ने बनाई थी, अब आप लोगों को मैंने अभी कुछ दिन पहले ही दिखाई थी कि मम्मी ने जो लेकर चावल के बनाए थे वो लेकर आई थी। तो ये मैंने भी ट्राई किए हैं, मैंने उनसे पूछा कैसे बनाए थे बताओ। तो हाँ ये जो कुमड़े बरी का पानी होता है ना कुमड़े का, तो वो उसी पानी से ये मैंने बनाए हैं। तो हमारे तो मैंने उसी से बनाए हैं। तो सिंपल सा मैंने उसी में उबाला है चावल की तरह। थोड़ा सा इसमें मैंने नमक डाला था और हल्का सा मिर्च पाउडर, और बस इस तरीके से। वैसे आप लोग अगर पिछले साल के मेरे गर्मी में वाले जो ब्लॉग देखेंगे ना तो उसमें मैंने बहुत सारे बनाए हैं ये, और आप लोगों से शेयर भी किए हैं, पर मुझे याद नहीं है। तो हाँ देखती हूँ, अगर वीडियो का लिंक मिलेगा तो मैं दे दूँगी, तो आप लोग देख लीजिएगा। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म लग रहा था ये, तो वही मैं तेल की पॉलीथीन है ना जो, उसी में मैं भर भर के और ऐसे गोल गोल चक्री टाइप की है वैसी मैं बना दे रही हूँ।
तो ये जल्दी ही सूख जाएँगे छोटे छोटे करके। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने हाँ बना दिए हैं। बहुत ही गर्म लग रहा था, लेकिन मुझे ठंडा करना चाहिए था, लेकिन मैं गरम गरम में ही बनाए जा रही थी। मैंने सोचा जल्दी से धूप लग जाएगी तो मैं अपने दुपट्टे से ही पकड़ के और बस जल्दी जल्दी बना रही हूँ। अच्छा, ये तेल की पॉलीथीन की बात कर रही थी तो बात याद आ गई, तो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। सच में तेल के पैकेट का रेट सुन के ही ना मेरी मतलब इसकी जो कीमत है वो सुन के मेरी बहुत हालत ख़राब हो गई सच में, कि अब कैसे क्या होगा, कैसे भगवान, सच में बहुत ही महंगा हो गया है यहाँ पे तेल, एकदम से बहुत ही ज़्यादा रेट बढ़ गए हैं। तो मैंने सोचा आप लोगों को बताऊं। तो बस यहीं तक था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप सभी को वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए आते हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye.